नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे चैनल में। मित्रों, साल 2020 का आखिरी Surya Grahan 14 December को लगने वाला है। ऐसे में इस Surya Grahan का सूतक काल और गर्भ में पल रहे शिशु पर तथा गर्भवती महिलाओं पर इसका क्या असर पड़ेगा, बाल बच्चों पर या फिर मनुष्य या फिर स्त्रियों पर इसका क्या प्रभाव पड़ेगा, इसका सूतक काल क्या रहेगा, यह क्या भारत में दिखाई देगा, और खास तौर पर अगर आपको भी अपने शहर का सूतक काल और ग्रहण का सही समय जानना है तो आप अपने शहर का, जिले का नाम कमेंट बॉक्स में मेंशन कर सकते हैं। आपको बताएंगे उसका विश्लेषण के साथ साथ ही आपको बताएंगे कि Surya Grahan के दौरान गर्भवती महिलाओं को कौन सी सावधानी बरतनी चाहिए, कौन से ऐसे कार्य को करना चाहिए जिनसे कि गर्भ में पल रहे शिशु पर कोई भी ग्रहण का प्रभाव न पड़े, शिशु स्वस्थ हो और वे जीवन में सफलता को प्राप्त कर सकें। इसी के साथ आपको कुछ महत्वपूर्ण जानकारी भी बताएंगे जिसका ग्रहण का आपके जीवन में शुभ फलों की प्राप्ति करवाएंगी। कौन से ऐसे मंत्र हैं जिनको उच्चारण करने मात्र से ही आपको ऐश्वर्य की, धन दौलत की और कई प्रकार के सुख समृद्धि की प्राप्ति होंगी। आपको बताएंगे सारी जानकारी विस्तार से। वीडियो को आखिरी तक देखिएगा। उससे पहले अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें ताकि Surya Grahan, चन्द्र ग्रहण और राशिफल से जुड़ी सारी जानकारियां आपको सही समय पर मिल सके और आप आने वाले दिनों को बेहतर बना सकें। तो सबसे पहले आपको बता दें कि 14 December की रात को साल 2020 का अंतिम Surya Grahan लगने जा रहा है। ये रात को Surya Grahan लगेगा जो कि भारत में दृश्य नहीं होंगे। वहीं आपको बता दें कि ग्रहण का प्रभाव न केवल दुनिया के विभिन्न देशों पर होगा बल्कि यह भारत के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण रहेगा। इसके भारत की राजधानी दिल्ली और एनसीआर पर खास असर देखा जा सकता है। वहीं आपको बताना चाहेंगे कि इस प्रभाव राशि वृश्चिक राशि बताई जा रही है। वृश्चिक राशि के पाप ग्रहों का गोचर देश की जीवन में कई प्रकार के विपरीत स्थितियों को पैदा कर सकता है। सबसे पहले तो आपको बता दें और सब जानकारी को बताने से पहले गर्भवती महिलाओं को कौन सी सावधानी बरतनी चाहिए उसके बारे में जान लेते हैं।
दोस्तों बहुत बहुत।
तो मित्रों, सबसे पहले तो आपको बता दें कि गर्भवती महिलाओं को Surya Grahan के दौरान विशेष सावधानी, सतर्क और विशेष आपको सावधानी रहने की जरूरत रहेंगी, क्योंकि Surya Grahan का असर गर्भ में पल रहे बच्चों पर होता है, इसलिए आपको विशेष सावधान रहने की जरूरत रहेंगी। इस समय आपको किसी भी प्रकार के कोई भी चाकू, कैंची, छुरी इत्यादि का इस्तेमाल करने से बचने का प्रयास करना चाहिए। अगर आपको पानी प्यास लगे तो आप पानी को गर्म करके पी सकती हैं, परंतु अगर आप पानी को ऐसे ही पियोगे तो यह आपके लिए नुकसान कर सकता है। आपको बताना चाहेंगे कि आप इस समय विशेष रूप से गर्भवती महिलाओं को इन सभी सावधानियों का पालन करना चाहिए। आपको बता दें कि साल का अंतिम Surya Grahan लगने वाला है, जो कि साल का अंतिम Surya Grahan रहेगा और ये शाम को सात बजकर तीन मिनट से प्रारंभ होंगे, जो मध्यरात्रि बारह बजकर तेईस मिनट तक रहेगा। ऐसे में Surya Grahan हो या चंद्र ग्रहण, आपको सावधानी तो जरूर बरतनी चाहिए, तभी इसका सकारात्मक असर आपके जीवन में पड़ सकता है। आपको शुभ संयोगों की वजह से लाभ की प्राप्ति भी अवश्य होंगी। यह Surya Grahan एक बहुत ही इफेक्टिव Surya Grahan होंगे। मित्रों, अगर आपका कोई भी सवाल है तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं, आपको उन सभी सवालों के जवाब आसानी से मिलेंगे। आप ग्रहण के बाद स्नान जरूर करें और आपको बताना चाहेंगे कि आप ग्रहण के दौरान शारीरिक संबंध न बनाएं, भोजन न पकाएं, कपड़े न धोएं, सब्जी और फल आदि न काटें, किसी की बुराई न करें। वहीं Surya Grahan के दौरान आपको जीवन में लगातार प्रयास करना चाहिए कि आप गुरु मंत्रों का उच्चारण करें या फिर अपने इष्ट देवता को याद कर लें। साथ ही साथ आप देवी देवताओं के मंत्रों का उच्चारण कर सकते हैं, ओम नमः शिवाय मंत्र का, या फिर आप ओम सूर्याय नमः मंत्र का जाप कर सकते हैं। और ग्रहण में एक समय तेल मालिश करना, जल ग्रहण करना, मलमूत्र विसर्जन करना, बालों में गंगी करना, मंजन दातून करना, ऐसे में ग्रहण काल में प्रतिबंधित माना जाता है। ग्रहण से बारह घंटे पहले तथा आपको भोजन नहीं करना चाहिए। वहीं आपको बताना चाहेंगे कि जो गर्भवती महिलाएं हैं वे भोजन कर सकती हैं, परंतु ग्रहण जब स्टार्ट हो उस समय आप भोजन न करें। आपको बता दें कि यह समय थोड़ा सा नेगेटिव होता है। आपका दिन बेहतर बने इसके लिए कमेंट बॉक्स में जय माता दी अवश्य लिखें। आपका दिन शुभ हो, मंगलकारी हो। जय मां विंध्यवासिनी।